नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो एक बार फिर से स्वागत है आप सब लोगों का आज की यात्रा के नए ब्लॉग में। तो आज की यात्रा में दोस्तों हम मौजूद हैं प्रयागराज के त्रिवेणी संगम में और आज आप लोगों को प्रयागराज में लगने वाले magh mela 2023 का नज़ारा दिखाने के लिए यहाँ पर मौजूद हैं। और आज हम आप लोगों को लेकर चलेंगे सेक्टर नंबर 4 और 5 का नज़ारा दिखाएंगे। और जैसा कि निरंतर आप लोगों को दिखाता चला आया हूँ कि कैसी चले magh mela 2023 की तैयारियाँ, तो आज आप लोगों को फिर से magh mela 2023 की तैयारियों का नज़ारा दिखाने के लिए हम मौजूद हैं सेक्टर नंबर 4 और 5 में। तो अभी बाइक के ज़रिए हम लेकर चलते हैं और आप लोगों को पूरा पूरा परिक्षेत्र दिखाते हैं। आप लोग देखेंगे कि कितनी हो चुकी हैं तैयारियां और अभी क्या क्या तैयारियां होना बाकी है। तो बने रहिए हमारे साथ ब्लॉग में। आइए अपनी यात्रा को प्रारंभ करते हैं और लेकर चलते हैं माघ मेला परिक्षेत्र का नज़ारा दिखाने के लिए। तो दोस्तों हम चल पड़े हैं बाइक के द्वारा और आप लोगों को धीमी गति से लेकर चलेंगे और प्रयागराज में लगने वाले magh mela 2023 का पूरा का पूरा नज़ारा दिखाएंगे। तो ये आप इधर देख सकते हैं किस तरह से जो है PWD विभाग के द्वारा रोड मैप तैयार कर दिया गया है, चक्कर प्लेट वगैरह बिछा दी गई हैं और अभी बिछाई भी जा रही हैं। और ये ट्रैक्टर आप देख सकते हैं, सामने जो ट्रैक्टर आ रहा है इसमें रेत लदा हुआ है। जो स्थान खाली है वहाँ पर रेत ले जाकर बिछाया जा रहा है और काम काफ़ी तेज़ी से यहाँ पर शुरू है। देख सकते हैं कि किस तरह से तैयारियां जोरों पर हैं। और हम लेकर आप लोगों को चलते हैं, आप लोगों को सेक्टर नंबर 4 और 5 का पूरा का पूरा नज़ारा दिखाएंगे। तो अभी इधर से हम टर्न होते हैं और लेकर चल रहे हैं आप लोगों को तैयारियों का जायजा करवाने के लिए। तो ये आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जिन जिन लोगों का भूमि आवंटन हो गया है वो लोग अपने अपने स्थलों का घेराव करना शुरू कर दिए हैं। और इधर आप देख सकते हैं ये रोड में जो है धूल ना उड़े इसके लिए ट्रैक्टर के द्वारा जो है पानी का छिड़काव किया जा रहा है। ये आप देख सकते हैं, ये भाई साहब इधर जो है ट्रैक्टर चला रहे हैं। और इधर देख लीजिए ये पूरा पूरा परिक्षेत्र जो है प्लाटिंग करके छोड़ दिया गया है। जिन जिन लोगों का है वो लोग आकर अपने अपने स्थलों का घेराव करेंगे और जिन जिन लोगों का भूमि आवंटन हो चुका है उनका आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से टेंट तंबू पंडाल वगैरह लगना शुरू हो गया है और लग गया है। तो ये आप तस्वीरों में देख पा रहे होंगे काफ़ी जोरों पर magh mela 2023 की जो तैयारियां हैं वो चल रही हैं। और ये निरंतर आप तस्वीरों में देख पा रहे होंगे। इधर आप देख सकते हैं किसी संत महात्मा या magh mela परिक्षेत्र में पधारने वाले जो संत महात्मा हैं, जो कल्पवासी हैं, उनके द्वारा अपने अपने स्थलों का घेराव करना शुरू कर दिया गया है। तो ये आप देख सकते हैं और ये सेक्टर नंबर 4 है। और अभी इसी तरह धीरे धीरे हम बढ़ते हुए लेकर चलेंगे, आप लोगों को सेक्टर नंबर 5 का भी नज़ारा दिखाएंगे। तो आप देख सकते हैं निरंतर तैयारियां यहाँ पर चल रही हैं magh mela 2023 की। इधर आप देख सकते हैं। और बता दें कि जिस मार्ग पर अभी हम थे वो गंगोली शिवालय मार्ग था और गंगोली शिवालय का प्लांटून भी उसी मार्ग में पड़ता है। और अब हम सेक्टर नंबर 5 की तरफ मुड़ चले हैं और इधर आप लोगों को दिखाएंगे कैसा है नज़ारा प्रयागराज में लगने वाले magh mela 2023 का। और निरंतर जैसा कि हम आप लोगों को दिखाते चले आए हैं शुरू से ही कि magh mela 2023 की तैयारियां कैसी चल रही हैं, तो आखिरी तक हम आप लोगों को इसी तरह magh mela का जो पूरा का पूरा नज़ारा है वो आप लोगों को दिखाते रहेंगे। और अगर आप चैनल में हमारे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें हमारा चैनल आज की यात्रा को, ताकि इसी तरह की magh mela संबंधित सारी सारी अपडेट आप लोगों तक पहुंचाते रहें। और जैसा कि बता दूं कि magh mela में तरह तरह के संत महात्मा और कल्पवासी और अलग अलग सभ्यता और संस्कृति के लोग यहाँ पर पधारते हैं। तो उन सारे लोगों से आप लोगों का परिचय करवाएंगे, रूबरू करवाते रहेंगे। तो फिलहाल अभी हम आप लोगों को प्रयागराज के magh mela 2023 की तैयारियों का नज़ारा दिखा रहे हैं। और जिस मार्ग पर इस वक्त हम आ चुके हैं ये ओल्ड जीटी मार्ग है। बता दें यहाँ पर भी ओल्ड जीटी प्लांटून बना हुआ है, लेकिन अभी हम प्लांटून पर ना चल के आप लोगों को सबसे पहले magh mela का पूरा परिक्षेत्र दिखा दें। इधर भी आप देख सकते हैं, ये इधर आप देख लीजिए, लोग बाग जो है अपने अपने स्थलों का घेराव करने के बाद टेंट तंबू पंडाल लगाने शुरू कर दिए हैं। और इधर आप देख सकते हैं, इधर भी तैयारियां जोरों पर हैं। ये सामने आप तस्वीरों में देख पा रहे होंगे, काफ़ी अच्छा लग रहा है जब अभी भी तो तैयारियां जब पूरी हो जाएंगी उस वक्त का नज़ारा कैसा होगा। तो अभी इस गली में चलते हैं और इस गली में चलने के बाद आप लोगों को दिखाते हैं कि कैसा है नज़ारा। और कैमरामैन से कहेंगे थोड़ा सा इधर का नज़ारा दिखाएं। ये आप देख सकते हैं, इधर टेंट तंबू पंडाल लगने के बाद बिल्कुल माहौल बदल गया है माघ मेले का। और बता दें कि इसी तरह जब पूरे के पूरे परिक्षेत्र भर जाएंगे, सारे सारे लोग यहाँ पर आकर बस जाएंगे, उस समय का नज़ारा बहुत ही विलक्षण होता है। और 2 महीने जो इस समय magh mela का जो समय होता है वो बहुत ही अच्छा होता है। और इन दिनों magh mela में दूर दराज से पर्यटक, सैलानी और दार्शनिक धार्मिक लोग यहाँ पर पधारते हैं और magh mela का आनंद लेते हैं। और इधर भी देख लीजिए तैयारियां जोरों पर चल रही हैं। लोग बाग जो है काफ़ी जद्दोजहद कर रहे हैं अपने अपने स्थलों का घिराव करने में और अपने अपने स्थलों में टेंट तंबू पंडाल लगाने में, क्योंकि अभी 2 महीना इनको यहीं पर रहना है, पूरे के पूरे स्नान यहीं करने हैं। जितने भी स्नान पड़ते हैं, 4 मुख्य स्नान होते हैं, उन सारे स्नान करने के बाद ही यहाँ से सारे लोगों की रवानगी होगी। तो फिलहाल अभी आप देख सकते हैं तस्वीरों में हमारे साथ ये सेक्टर नंबर 5 है और इस समय हम सेक्टर नंबर 5 में आ चुके हैं और ये भी झूसी का ही परिक्षेत्र है। तो आप देख सकते हैं बहुत ही सुंदर लग रहा है। दोस्तों बता दें कि जब अभी इतना अच्छा लग रहा है तो magh mela जब पूरा संचालित हो जाएगा उस समय का नज़ारा कितना सुंदर होता होगा, कितना आकर्षक होता होगा, ये आप समझ सकते हैं। और उस समय भी हम आप लोगों को तस्वीरें दिखाएंगे प्रयागराज में लगने वाले माघ मेले की, कैसा है magh mela prayagaraj का। और बता दें कि ये एक प्रकार से प्रयागराज का एक वार्षिकोत्सव होता है जिसमें कि बड़े हर्षोल्लास के साथ लोगों को बड़ी बेसब्री से इंतज़ार रहता है इस दिन का कि कब प्रयागराज में बसेगी तंबुओं की नगरी और कब लगेगा magh mela, ताकि लोग बाग मनोरंजन कर सकें और साथ ही तमाम magh mela में पधारने वाले जो संत महात्मा हैं, भिन्न भिन्न सभ्यता और संस्कृति के जो लोग हैं, उन लोगों को देखकर आनंदित हों। तो फिलहाल अभी आप देख सकते हैं कुछ तैयारियां चल रही हैं और अभी हम सेक्टर नंबर 5 में आ गए हैं और बिल्कुल सीधे चलेंगे क्योंकि लास्ट तक हमें दिखाना है कि कैसी चल रही हैं तैयारियां। तो अभी हम आगे बढ़ते हैं और लेकर चलते हैं आप लोगों को उधर से तैयारियों का नज़ारा दिखाते हुए पुनः वापस आएंगे ताकि पूरा का पूरा परिक्षेत्र आप लोगों को दिखा पाए, क्योंकि पैदल चलना संभव नहीं था, इतना लंबा परिक्षेत्र है, इतनी दूरी पर लगता है magh mela, तो हम आपको इस तरह से पैदल चल के पूरी तैयारियां नहीं दिखा सकते थे। तो इस तरह से हमने बाइक का सहारा लिया। इधर आप देख लीजिए तैयारियां जोरों पर है, किस तरह से लोग बाग अपने अपने स्थानों पे पधार कर और अपने अपने स्थलों का घेराव करते नजर आ रहे हैं। हम काफ़ी दूर आ चुके। बता दें कि प्रयागराज में जो magh mela लगता है उसकी दूरी जो होती है लमसम अगर देखा जाए तो कम से कम 15 से 20 किलोमीटर की दूरी होती है पूरे परिक्षेत्र को मिलाकर। और आप यहीं से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जब 2025 में महाकुंभ होगा तो उस समय का नज़ारा क्या होगा। बता दें कि कम से कम 70 से 80 किलोमीटर की दूरी होगी। 70 से 80 किलोमीटर की दूरी के परिक्षेत्र में पूरा का पूरा महाकुंभ लगेगा और उस समय का तो बहुत ही विलक्षण नज़ारा होता है। और उस समय तो पैदल निकलना भी दूभर होता है क्योंकि काफ़ी भीड़ होती है और जलकल विभाग की पाइप बिछाई जा रही है। तो आइए इधर से चलते हैं और इधर से चलते हुए आप लोगों को नज़ारा दिखाते हैं।
ये देख लीजिए, जितना परिक्षेत्र आप ये खाली देख रहे हैं, और जैसे ही मेला लगेगा ये एक भी जगह आपको खाली देखने को नहीं मिलेगी। फिर इसके बाद जब मेला संचालित हो जाता है तो पैर रखने की भी जगह नहीं होती है। यहाँ रोड के किनारे किनारे तमाम तरह की जो दुकानें हैं वो आकर्षण का केंद्र बनती हैं और माघ मेले में पधारने वाले जो संत महात्मा हैं उनके आने से प्रयागराज के माघ मेले में चार चांद लग जाते हैं, वो भी आकर्षण का केंद्र बनता है। अलग अलग जो अखाड़ा होता है। तो अभी हम बिल्कुल आखिरी छोर पर आ चुके हैं। तो यहाँ से लास्ट है, क्योंकि इधर का जो जोन है वो किसानी का है। लोग बाग अपनी अपनी किसानी में लगे हुए हैं। ये आप देख सकते हैं इधर गेहूं वगैरह की फसल बोई गई है। और अभी हम बिल्कुल लास्ट जोन पर आ चुके हैं। बता दें कि ये सामने आप बक्सी बांध देख रहे हैं, बक्सी बांध तक हम आ चुके हैं और इस रास्ते से हम चलेंगे वापस और वापस चलते हुए आप लोगों को दिखाएंगे नज़ारा प्रयागराज में लगने वाले माघ मेले 2023 का। तो बने रहिए हमारे साथ ब्लॉग में। और बता दें इस समय हम रेत में चल रहे हैं, गाड़ी इधर उधर फिसल रही है, काफ़ी दिक्कतें आ रही हैं। और बता दें कि अगर ये चकर प्लेट ना बिछाई जाए तो रेत में चलना दूभर हो जाएगा, लोग बाग आसानी से निकल नहीं सकते, चल नहीं सकते। और ये अभी हम आ चुके हैं चकर प्लेट में और यहाँ से अब हम चलते हैं जल्दी से और आप लोगों को दिखाते हैं नज़ारा। तो ये आप देख सकते हैं, ये हैं magh mela 2023 की तैयारियां। और ये देख लीजिए इधर भी लोगों का आवागमन शुरू हो गया है, लोग बाग आने शुरू हो गए हैं। बता दें कि जो दूर दराज अलग अलग राज्यों से, अलग अलग ज़िलों से जो आने वाले संत महात्मा हैं वो अपने अपने अखाड़े लगाने शुरू कर दिए हैं, अपने अपने टेंट तंबू पंडाल वगैरह लगाने शुरू कर दिए हैं। तो ये आप तस्वीरें देख पा रहे होंगे। और अभी हम निरंतर आगे बढ़ रहे हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं काम काफ़ी ज़ोरों पर चल रहा है। और सामने तस्वीरों में आप देख पा रहे होंगे किस तरह से जो है यहाँ पर तंबुओं की नगरी बसने लगी है। ये देख लीजिए, बेहद खूबसूरत नज़ारा है, बता दें। और इधर से भी शायद रास्ता बंद है, लेकिन फिर भी हम आप लोगों को लास्ट तक लेकर चलेंगे और यहाँ तक ले चल के आप लोगों को दिखाते हैं। ये आप देख लीजिए, इधर से भी जलकल विभाग का काम होता दिखाई दे रहा है, तो रास्ता बंद है, देख सकते हैं। बता दें कि निरंतर काम जारी है, काम काफ़ी तेज़ी रफ्तार से चल रहा है, क्योंकि लेट होने के चलते भी थोड़ा सा प्रभाव पड़ा है माघ मेले में। तो ये देख लीजिए, इधर कैमरा मैन से थोड़ा सा उठा के दिखाई, देख लीजिए घास फूस की जो झोपड़ी बनाई जाती है वो कितनी सुंदर लग रही है। जो कुटी बनाई जाती है, कुटिया वगैरह बनाई जाती है, कितनी सुंदर लग रही है। यहाँ से हम नीचे चलेंगे और दूसरे रास्ते से होकर आप लोगों को लेकर चलते हैं। जैसा कि इसी रास्ते से हम गए थे और इसी रास्ते से वापस चल रहे हैं, क्योंकि सारे रास्तों पर काम शुरू है तो उसके चलते जो है थोड़ा सा दिक्कतें आ रही हैं। ये आप देख सकते हैं कि कैसे होती है magh mela 2023 की तैयारियां, ये आप देख सकते हैं। और अभी हम आगे चलेंगे और ये इस मार्ग से चलते हैं और इधर से दिखाते हैं नज़ारा आपको। तो ये आप देख सकते हैं इधर पूरा का पूरा परिक्षेत्र हमने दिखाने को कहा था, तो पूरा का पूरा परिक्षेत्र आप लोगों को दिखाएंगे। ये देख लीजिए, इधर अभी यहीं से हम वापस हुए थे, काम चल रहा है और इस गली से हम चलेंगे वापस और पूरा का पूरा परिक्षेत्र आप लोगों को दिखा दें। और ये जो सामने आप प्लांटून देख रहे हैं, ये प्लांटून नंबर 5 है, यानी कि ओल्ड जीटी, और उसके जस्ट बगल में है प्लांटून नंबर 4 गंगोली शिवाला। तो ये आप देख सकते हैं तैयारियों का नज़ारा काफ़ी जोरों पर है। ये देख लीजिए, अगर पैदल चलते दोस्तों तो संभव ना हो पाता, क्योंकि इतनी दूर पैदल कैसे चल सकते थे। और आपको हमने कम से कम पूरा घुमा फिरा के 3 से 4 किलोमीटर का नज़ारा दिखा दिया माघ मेले के परिक्षेत्र का। ये आप देख लीजिए। और इधर भी एक बार हम आप लोगों को दिखा दें, ये आप देख सकते हैं, ये अखाड़ा आप देख सकते हैं पीठाधीश्वर श्री दंडी स्वामी महाराज जी का है और ये ब्रह्माश्रम जी प्रयागराज है। और इधर भी देख लीजिए, इधर भी अखाड़ा लग चुका है, ये आप देख सकते हैं। और बता दें कि काफ़ी जोरों पर हैं तैयारियां। और इधर हम आप लोगों को दिखाएंगे, और क्योंकि चलना होगा हमें गंगोली शिवालय से, और ये है ओल्ड जीटी।
तो इस तरह से आज हमने आपको सेक्टर नंबर 4 और 5 का पूरा का पूरा परिक्षेत्र दिखाते हुए इस वक्त हम आ चुके हैं ओल्ड जीटी मार्ग पर। बता दें कि ये प्लांटून नंबर 5 है और इसको ओल्ड जीटी के नाम से जाना जाता है। इसके जस्ट बगल में गंगोली शिवाला प्लांटून है, प्लांटून नंबर 4। तो इस तरह से आज हमने आपको सेक्टर नंबर 4 और 5 की तैयारियों का जायजा करवाया। तो आशा करता हूँ वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल आज की यात्रा को, ताकि इसी तरह के शानदार वीडियो लेकर आप लोगों से मिलते रहें। तो आज के लिए बस इतने ही, अगले वीडियो में फिर मिलते हैं। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।